है हांची अब हम करेंगे आप वेरी इंपॉर्टन फॉर्शन विच स्टेट इद सेट इंड वा इस इविए लॉप मोशन वह ला हो जो न्यूटल सेकिंड लॉप मोशन है वजी असल में सच्छा लॉप मोशन है कैसे बहु आप इसा क्यों है बहु सबसे पहले तो यह रेखि अगर जेरो हो तो हमारे पास मास टाइम एक्चलरेशन जो है जिरो हो जाएगा अब हमें पते हैं कोई भी बोडी हो उसका मास कबी भी इकल तो नहीं हो सकता और अब यह सी बात अगर को से में प्लाई करेंगे तो एक्सलरेशन कैसे होगी और अगर बॉडी उनिपोर मोशन में वो तब तक मूव करती रहेगी जब तक क्या है हमारे पास एक्सटर्णल पोस है तो यह तो फिर्स लॉफ मोशन बताते हैं लेकिन इसको त्विरेट इसको मतलब मैथमेटिक ली प्रूफ कौन कर रहा है तो इस पॉइंट पर हम यह कह सकते हैं कि फर्स लॉफ मोशन इस कंटेंड इन दर सेकेंड लॉफ जो फर्स लॉफ मोशन है वो सेकेंड लॉफ के बीच में ही या उसके अंदर ही है इसका पार्ट बन के आजब अब यह होगी इसकी बात अब हमने कहा है यह रियर लॉफ मोशन एक लोफ मोशन तया क्यों रहे कियो रहे कि अब यह रियर लॉफ मोशन नहीं है अब दूस करेंगे तूप तूप थर्ड लॉफ ओफ मोशन इस कंटेंड इन दी एक निए कि यह निकि रड़ लॉप मोशन है वो भी हम नोचन के बारे में बता रहें कैसे मान लेजी हमारे पास यह काई सुरेटेड इस्टम है विरावम सा वैक्टियूम सा सिस्टम है वैक्टियूम में नहीं होडी बहुत सावर है बट वह इतनी बॉड़ी रिखिया इसके तरफ आती और आपस में इसके तरह से मुचली इंट्रेक्ट करती है जैसे ही मुचली आपस में इंट्रेक्ट करती है जो ए है बी के उपर फोस लगा रहे है A के द्वारा B के उपर पोस लगाई जा रही है, B के उपर पोस लग रही है A की और A के उपर पोस लग रही है B की ठीक है, तो इस तरह से हमने इनकी पोस को पता दिया, यानि कि action exerted हुए है by A on B, sorry मैंने वहटा लिख दिया हां जी, action is exerted by A on B and here reaction is shown on A by B, चीक है, तो इस पे हम क्या कहेंगे, एक change in momentum आया है, जब जो चीज़े हम पहले करके आया है, right, linear momentum हम करके आया है, उसके बाद impulse करके आया है, उसमें हमने क्या क्या किया, है कि change in momentum आता है, जब ऐसा कुछ होता है, तो वह change in momentum को हम अज्यूद कर लेते हैं, P, B on D, अब यह P के पैर में B का क्या मतलब है, इसका बता रही है, कि A के दवारा B के उपर क्या है, वह सको exert किया गया है, तो इस A के उपर B के दवारा force exert रही है, तो उसका change in momentum यह रहा, औ अब अगर reaction में हम कहें कि हमारे पास जो है, B के उपर A के दवारा force exert की गई है, उसका जो change in momentum होगा वो यह होगा, तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर लिख देंगे, FBA हमारे पास है, DPB over DB, और FAB हमारे पास क्या है, DPA over DB, अब दोनों को add on कर लेते हैं, चीक है, एक तो हो गया, FBA plus तूसरा था हमारे पास, AB, अब इन दोनों को add on किया, तो हमारे पास आगया, DT plus DPA over DB, ठीक है, डेरिवेशन वाला पार्ट तो हमारा पार्मन है, पार्मन निका लेते हैं, क्या जाएगा, PB plus PA, यहाँ तक तो समझ आगया होना है, अब अगर external force ना हो, तो rate of change of momentum 0 हो जाएगा, यह चीज अगर है नहीं, तो यह सारे के सारे term 0 हो जाएगी, जब यह सारे के सारे term 0 हो जाएगी, तो फिर, let me say, सारे के सारे term 0 हो जाएगी, है नो, तो उस वक्त हमें एग कह सकते हैं, कि अगर मेरे पास FBA plus FAB 0 हो जाए, यानि कि यह वाले कि गफ्ला दा हो गया यहां पर पहले क्या कि अगर एक्षणनल फोर स्पाइल ना हो कि अगर एक्षणनल फोर सप्लाइए ना पी जाए तो कि इस चीश की क्यों वैलियो औभ इसके कि अगुछाइगा पальная नूअजरी ऑषल कि तीन ना मैंटम गया अगर की इसके कुछ वही है तो समय जाएगगा, एक अन्य धर्क-वह ब कोई न्यू है पर याप यह नियुक्ता जाएक तो समय पार कोई पास कोई भी बाराण्ज सब्स साख्यूं लुक्ता कोई भ कर दो अगर हमने में हमने लग मोशन 3rd lock motion एवो फिर 1nd lock motion से ही बना है every action has an equal and opposite reaction जब action नहीं होगा तो reaction कहां से निकल के आएगा और reaction नहीं होगा तो change of momentum कहां से निकल के आएगा चीक है तो first and third law of motion के contained है in second law तो हम कहा सकते कि जो newton's second law of motion है यहाँ पर real law of motion समच में आगे हैं येस पाम फो बागे आपिटरते चाथे हम एपन वेपन वैं न एंवार है ये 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 न लुट अब है हम एपन वेपन वेपन पाम इता है अब है रचे है भ बागे ये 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 येद्टर आप टो है एलेवेटर में आदमी खड़े उसका पैरेंस वेट हर बाद चेंज होने वाला वेट है वो क्या होगा माल लीजिए एक आदमी है ठीक है उसका है मास M यह मेरे पास आदमी है उसके पास M मास ठीक है वो कहा है कि वेइंग मशीन पे खड़े जो कि लिफ्स के अंदर पढ़िये यह वेइंग मशीन पढ़िये और यह वेइंग मशीन कहां पर है लिफ्स के अंदर है यह लिफ्स है अब जब वेइंग मशीन पे अवे कैल्कुलेट होगा वह कैसे होगा एक तो आदमी का मास और उसकी उपर अक्सलेरेशन यो तो ग्राविटी कितनी लगर यह ना और यह अच्छी बश्क्राविटी का मतलब होता है वह पूजिशन जिसमें कोई भी अपनी आपको बैरेंस कर लिए जिसकी मानलों आपने ऐसे क्यांगुलर चीज के ऊपर एक प्लांग करता है तो प्लांग के चैंट्र ग्राविटी हो होगी जब वो इसके उपर बैलन्स हो जाए तो तो कोई वोगा होगी हो तो दो समय जाते हिए जाते हो दमेशे क्याओ क्योंगूंघै की ठीखिए वोगी जिसकी सेंट्र स्क्राविटी यह उसकी मला ए कि मेर्स क्याओ अर यह एक्च्छी चेंग करिया होपकर एक रिक्सनते एक्छेंपोज डिरस्ने हुमारी कॉस कि मेजर कर रही है कि मैन के ओपर कौन-कौन से फोसे लग रही है जब लिप जाएगी नीची जाएगी और सेम रहे इस सबसे पहले हम बात करेंगे जब हमारी जो लिफ्ट है ऊपर की तरब जाएगी याजने की एक्सेलरेशन जो है अपवार्ड होगी है xelineration हमारी होगी इस तरह से अपावार जब इस तरह से अपावार अपावर से अपावार एक्चेलरेशन होगी हमारे पास उस वक्त हमें क्या चीज़ है देखनी वह मिलेगी जो net अपवार्ड पोस होगी पहले हम पॉइंट ब्रहा लाती है जब वेन लिफ्ट मुव्स अपवार्ड विद एक्सेलरेशन ए जब वो अपवार्ड डिरेक्शन में मुव करती है तो उस वक्त हमारी जो नेट पोस आएगी आरमी की वो क्या आएगी ज़िए लगरी यह उपर की तरफ एक्सेलरेशन तरफ यह चीज भारी और यह उप्यक्श्न वाली पोसों जा रही है उपर की तरफ यह एक्सेलरेशन यह निश्चिक घीग घीड़े आराइं लेकिन श्रीशन अपर की तरफ पर यह चारेक्ड पर जारे जब आदमी पी अब नेट पोस हमारे पास क्यों होती है एफ एफ कि क्या वैलिया होती है मास इंटू एक्टू एक्टू जी तो अब हम क्या करेंगे में वाले एकवाले एकषए कर लेंगे में मगम को को और निकार लेंगे अप्लस जी आगया हमारे पास कि यह हमारे हैं को जब लेक्ट अपवाद ड्यक्ट रिक्शन चरेगी डि तो जो आदमी का अफ़रेंट वीट वह एक्ट उना शुरू होगा कि इंग्रीज वो क्यों होन लेकिन धर्ति फिर भी इसको बहुत जोर लगा के नीची की तरफ पींचने की कोशिश करें जैसे नीची की तरफ पींचने की कोशिश करें डाउनवर डिरेक्शन इसका वेट हलका से बढ़ना चुरू होगा नॉर्मल वेट के रियक्शन उससे पर ज़दा लगेगी लेकिन जो लॉर्मल वेट है माल हो आदमी का पचास कीलो वेट है तो डाउनवर डिरेक्शन में एक फोस लगने की कारण उसका 50.50 भी हो सकते है ठीक है 500 ग्राम बढ़ रहेगा या फिर 200 ग्राम बढ़ सकते है ठीक है ऐसा कुछ हो सकते है प्राम बढ़ सकते है जब हमारी लिप जो है डाउनवर जाए अब अगेन वह एक वेइंग चेल के उपर खड़े आरी जब वह वेइंग चेल के उपर खड़ा है तेम उसके उपर क्या है जैंटर ओप ग्रैविटी की पोस लग रही है एंग लग रही है अपवार सिमें क्या होगा हमारे पास यह थ्लॉरेशन हे वह डाउनवर जारे है जब एक्चेलरेशन डाउनवर जाओगी है ह। जब नीचे की तरप जायाए तब आदमें के वेइट में क्या चेहीं आए था है वेंग ओलिफ्ट कि मूस कि डाउनवार्डष एक्सेलरेशन एक्सेलोरेशन ए ठीक है अब क्या होगा जीडि की तरफ दरि यह पहले यह चीज ग्रावीटी के ओपोजिट चल रही जिस कारण ही नेगेटीव आ हिया अब यह चीज के ग्रावीटी के एक्षोड नृउक्टि अब है कहने कि यह पॉस्टिव है और रियक्श इसके उपर नगनी पार है तो रियक्शन कम आ रहे हैं तो हम यहां पर कह से हैं कि जो लग रही है एंग जी माइनस और अगे उल्टा हो गया पहली उपर की तरफ जा रही थी अब नीचे की तरफ जारी तो उब्स भी मरे पास उल्टा आ जाएगा यहां पर ग्रैविटी में से एक्सलरेशन कम हो रही है जब एक्सलरेशन कम हो रही है उसके साथ में जो टोटल वेट उसके कम हो रहा है हमारा काम इसमें क्या होगा जब लिप्स नीचे की तरफ जाएगी जो एपरेंट वेट होगा मैं का वो डिक्रीज हो जाएगा मालों पचास पॉइंट पचास किलो है तो 49.800 कुछ हो साथ है 200 ग्राम का यह 100 ग्राम का यह 50 ग्राम का यह 10 ग्राम का यह डिक्रीज क्यों रहो वो आएगा वैसे 100-200 का फर्क नहीं पढ़ता है हमेशा 2-3 ग्राम मैक्सिमुम होता है लिस्ट के अंदर वो तो जब आप मोन पे जाओगे ना तब हमारा किलो में फर्क पढ़ जाते हैं अब नमबर 3 कंडिशन करते हैं थर्ड कंडिशन हमारे पास क्या है अगें मेरे पास एक लिप्ट है चीक है उस बिंग स्केल पे आधी बैठा है खड़ा है सौरी बैठा नहीं है विद कंडिशन और यह सेंट्र और ग्राविटी है यहां पर रियक्शन अबिक लिकल लेकिन यहां पर हमारी ब्लीप मोग निकर रही है अब क्या करें जेरी है एक्ट्वेसिन जीरो एक तो जीरो यह विग्त एटर्वेरलिट एट रो और मूविटिंग सब्सक्राइब और मेरे युशंद करें Alem और प stun मेरा हई पाइगी अपनी अभी ये जीरो में समझें इधी उस वक्त हमारे men की net force क्या होगी ? Man की net force क्या होगी ? माली जी r- mg ले लेते है, जो हमारे पास common होता है r- mg अब इसके ऊपर ना तो acceleration due to da tert, इस voltage r- mg है net force हमारे पास है जन्छी डईयेarted क्यों ? acceleration इजंस 0 है r-m g t0 r- mg हमारे पास क्या होगा ? विरो की खुल आगया, ठीक है, that means r जो है हमारे पास mg की खुल आचाएगा, r हमें क्या बताता है, apparent weight जो change हो गया, weight कर, weight में जो change आ, इसमें यह बता है, इसमें decrease हो गया, इसमें increase हो गया, और mg हमें क्या बताता है, actual weight, उस वक्त कोई चेंज नहीं आएगा, जब acceleration गयो तो gravity मैं यह भोल रहे थी, यहा तो lift अपावार डिरेक्शन में बूग करती रहे, यहा अपर लिफ जो है, डावनार डिरेक्शन में करती लेकिन उनिफोर्म विलाउस ही, उसमें हमारे पास थे condition होती है, उनिफोर्म विलाउस ही, तब हमारी acceleration गई, जब acceleration गयोघ्व, जो डिट जो पिस्टी डेंगी बिचाँ प्रक्री घोनली बज़े है नित को में जबिख ली मुवीज में देखते है वह क्या है वेन गोलिट सब्सक्राइब उन सब्सक्राइब जो सेनेरियों को मोल जेखाया जाते हैं, वह विल्टाया है और एगम धिया है बहा निकलते होए और भाग रहे की कोशिश की हीरों ने पकड़ लिया अंदर बॉंद है और या की हीरों की रसी काट दिया अपने आपको सैक्रिफाइज का दिया चीक है क्योंकर आठी ताके किसे होत तो कोई लुक्तार ना होता है काइंड और ऐसे चीज़ है हमें देखाई जाती है तो उस वक्ति है जब रसी काट दी तो लेटर को पकड़ने वाला तो कोई नाई निप्टी के ओपर कोई जोड लगाया गया उसको धनका में राया गया निश्कित्राइज कि इस केबल कटी है यहां पर जो हमारी केबल होती वो यां तो फूट गई यह तारुश के काट ही गई है जो स्टा कुछ वागो सो लिफ क्या है विल सॉ प्रेली अंडर ग्रैविटी अब इस केज में आशलेरेशन लेशन इस फिंपर एस बिक्रिश्न ग्राविटी तो ऑविएसलिक जिटने एस्परिशन देटो तो जब ऐसा होगा हमारे पास क्या है और हमने के डाउनवार्ट की तरफ जाए है जब नीचे की तरफ आए तब हमने क्या किया कि एम लोग जी माइनस एक जगा पर एक वैलुट पिल्क दो तरफ दो जाए है तो जो जाए है तो जो उस वक्त क्या होगा कई बार लिप्स इतनी हो चाहिसे कि इतनी हो इतनी हो इतनी हो इतनी हो निखाया जाते हैं इतनी आदमी तो दो आधो तो उपर के लिखाते है और ने तो लगजाते है यहां करया पोज़ दाए यह क्यों पांचते है वेटलेस्ट पील करते हैं वो इसके उपर पोस्नी लग रही है यह एक्सलेशन दिख विदिए अधिक पोला रही है एपरेंट वेट कुछ नहीं ह तुसरा क्या है वो pre falling की condition को experience कर रहा होते है और जब वो ऐसे चीज़ों को experience कर रहा होते है वो weight lessness experience कर रहा होते है कि वो उसको कोई weight नहीं है तरश में आई यह पूछना दो नहीं है नो माम यह वाला टौपी के जिसा बटी इंपॉर्वेंट बहुत है उसे बहुत को श्रम बन किया आखे या फ्रेंट बेड़ वालेगे आपके आपकुछ तॉपी कर्वादी इंपूर्वेशन और पीनियर में लिए च्पर्तों को आपके पीस का टेस्ट एक खरेगी जिसपी सब्चं का टेस्टों करेंगा उस इंपूर्वेगा अग्सरेगाए ठीक है और में टॉबिक आपक तदी ग्यास पटाजू की कफने तक हो बढ़ा है तो अब मुझी का ही होगा है यह अप्रेंट वेट तब कर लो अप्रेंट वेटों को मैं जो भी तब कॉपी की हुआ है हो जाए हमान तक यह सब्सक्राइब इस यह सारे टॉपिक्स आप कर सकते हैं तो नेक्स टॉपिक हम करते हैं कंजर्वेशन ऑफ दीनियर मोमेंटम हां जी इसको हम लॉफ कंजर्वेशन ऑफ इंडियर मोमेंटम भी कहते हैं बात देख नहीं है है क्या यह जो फस्ट इंटर्ड लॉफ नोचन किये हैं उन्हें इन दोनों को मिलागी कि है आमने इक इंपोर्टन ऑन फंडरमेंटल के बारे में पता रहा जो कि हमें लॉफ तर्वेशन ऑ मोमेंटम बताते है पहले इसकी स्टेटमेंट करेंगे इसका कोशन आता होते है इसका कोशन बना बनादे प्र देख एंड डिराइब इसकी स्टेटमेंट गवेशन करेंगे इसकी स्टेटमेंट जो कि आपको डाँ करनेगे पिर आप इसकी डेरिवेशन करनेगे पहले स्टेटमेंट कर लेके हैं अधियर कि वेन लो एक्टरनल को acts on a system of several interacting particles that total linear momentum of the system is conserved. The total linear momentum is the vector sum of the linear momentum of all the particles of the system. यह इस्की statement है, यानि कि जब कोई भी एक चनल को उस्जाटर नहीं करती है, जिसमें 2 यह दो से ज्रादा पार्टिकल्स आपके इस्पेक्ट कर रहे हूं, तो जो टोटल लीनियर मोमेंटम है, वो तो जाब जाते हैं. तो जो टोटल लीनियर मोमेंटम होता है, वो होता कि है, ह तरह एक पार्टिकुलर पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम दोरे होता है उँको एड़क होते हैं. उनको जो जाहे मड़क्त, पार्टिकल्स सा बंग सबीदे सब्समेंग कर तो ब्लादान्यमोमेंटम है, जब व म्हाँ मेंग सब्सम्स चनल को जाएगा? थीके हम देविस्की आते हैं, derivation of law of conservation of momentum, ठीक है, अब derivation में हमारे पाट क्या आ आते हैं, मान लेजिए, इसमें हम क्या है, Newton's second law of motion उसारे, पहले तो हम ऐते करेंगे, इसके दो derivation है, बो भी नहीं, तीन है, five-ups, ठीक है, तो first हम करेंगे, from second law, from second law of motion, ठीक है, यह बादी करनी है, जो इसके अग्रेवादी करवा उसे, तो पाके इसको अग्रेवादी करनी है, okay, that will be base-newtons per log-motion, okay, second law of motion के अग्रेवादी करेंगे, मान लेजिए, एक हाइसरेटी सिस्टम यह, वो इस्टम जिसमें कोई भी एक्स्तरम इस्टम कोई अग्रेवादी करनी है, जिसमें, अब इसमेंगए आहे हमारे बहुत सारी बाटीकलuldade तशेए। पहले नंबसे कि पहले वाली का मास M1 दूसे पार्टिकल का मास M2 इसरे पार्टिकल का मास m3 अब झो जो एंस पाकिल हमें कर Te Также एवे करें are the इतनी रहे अपनी लुट्सर और यविरल खेश्य रहे हैं करें सबीज़िए यह वी यह वी आर्थे सें भुब है और शिर्प आपको जब भी डारिवेशन दूजें तरिचेट इख से लिजाए कि तो इना इस लेकिन को सिरबेदे लुट के Конsidटेया इस लागर इसनीड करिकों किसंचे खिटाची कृहर Sugain लेगो एंड यह इंग विजिस देविट लॉटे वीवा देटो उखी अपने इसको क्या है तैसी टीकली मेंट्र करना है इंग्लिश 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 इसने अब याथ को पूर के बताई दो आथ को लिखने होगी इस तोटल नीनियर मोमेंटम आएगा हमारे पास क्या हात है P P आजाएगा M1 V1 M2 V2 M3 V3 Mn Vn ठीक है ओविएपली मास इंटो व्लॉट्ट में हमारे पास क्या होत है मोमेंटम तो यह अपर हम कहते है P1 है 2nd particle का P2 आगया 3rd particle का P3 आगया और M त पार्टिकल का मेरे पास PN आगया मोमेंटम अग देख हे कोई फोर्ट अगर एक्ट करती है इस सब्सक्राइब तो एकोर्डिंटोन स्टेटीं लॉट्ट लॉट्व मोशन अगर कोई एक्टर्न पॉर्ट करे तो वह किसके इक उपलाती है कि लेकिन हमारे पास सिस्टम क्या है अगर किसी भी चीज के डेरिवेशन जीरो हो बिरवेशन हे और By यह सहाद कि भी जाँड नैंस कि अगर पास यह को हुख थेयर जिसका थेयर हो प्लच, अगर इन नहीं हमारे पास अंप हमायन nel? अब यह कॉंस्ट्रेंट है जिसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है अब आज हम यहीं तब करेंगे क्योंकि यह तीनों चीज़ें आपको लिख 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 के देखेंगे प्रेशली यह वाला इसके तो डेरिवेशन आणे के बहुत से ऐसे अब है यह कि फिर्स यह कि तो सेकेंड डेरिवेशन करेंगी तरह को बोटयरिवेशन होगी अचिंछी पहली तो यह हुगी कि हमने लाओ इसको दीरायद करेंगे है फिर नहीं कि रुट पर बहुत सारे तो कलका हमारा काम यह है कलको तो अच्छा आज फ्राइड है तो कलको आपका टेस्ट है राइट